नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। कोई भी परीक्षा हो, चाहे वो शिक्षक भर्ती हो, सीईटी हो, पटवार हो या फिर सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम हो, सभी परीक्षाओं में जिनमें भी political science का पार्ट आता है उसमें संविधान का भाग ज़रूर आता है। तो संविधान के अंतर्गत हम बहुत सारी बुक से अध्ययन करते हैं, बहुत सारे वीडियो से अध्ययन करते हैं। मैं भी इस वीडियो नोट में आपके लिए कुछ संविधान सभा से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट्स निकाल कर लेके आया हूँ, उन पर इस वीडियो नोट में चर्चा करूँगा। आपसे निवेदन है वीडियो पूरा देखें। चैनल पर दोबारा सक्रिय हो गई इसलिए आप चैनल को सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा करें, शेयर भी करें। देखिए, राजनीति विज्ञान में हम संविधान सभा से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट्स पर आज चर्चा करने वाले हैं। परसों एक वीडियो नोट डाला था जिसमें हमने राजतंत्र और लोकतंत्र के ऊपर एक छोटी सी चर्चा की थी, बहुत ही सरल शब्दों में, सरल भाषा में, ठीक है। तो अब हम चर्चा करते हैं संविधान सभा से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट्स पर। ये आपने कई जगह पढ़ भी रखी होगी, लेकिन फिर भी कुछ पॉइंट्स ऐसे होंगे जो आपको पहली बार देखने को मिलेंगे। पहला देखिए, संविधान सभा की सबसे पहले मांग किसके द्वारा की गई थी? तो संविधान सभा की सबसे पहले मांग की गई थी बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। बाल गंगाधर तिलक ने ये मांग कब की थी, ये भी आपसे पूछ लिया जाए तो 1895, 1895 के अंदर संविधान सभा की सबसे पहले सर्वप्रथम मांग किसके द्वारा की गई थी? बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। जितने भी और फैक्ट जुड़ते जाएंगे वो बातों ही बातों में आपको बता देंगे, इसलिए वीडियो को स्किप ना करें। दूसरा देखिए, महात्मा गांधी जी ने संविधान सभा की मांग कब की? तो 1922 में। किसने? महात्मा गांधी जी ने जो संविधान सभा की मांग की थी वो समय कौन सा था? 1922 था। संविधान जो बनेगा भारत का वो भारतीय जनता के हिसाब से ही होना चाहिए, ठीक है। अब एम एन रॉय या फिर मानवेंद्र नाथ, मानवेंद्र नाथ रॉय, इन्होंने संविधान सभा की मांग कब की? 1934 में। मतलब ये बड़े-बड़े नेता थे उस टाइम पे, सक्रिय सोशलिस्ट मान लीजिए इनको, जिन्होंने अपने इन मांगों के जरिए बताया कि संविधान सभा की आवश्यकता है, इसलिए ये चीज़ें हमें फैक्ट के रूप में ध्यान रखनी पड़ेंगी, ठीक है ना। अब सार्वभौमिक वयस्क मतदान के आधार पर निर्वाचित संविधान सभा की मांग किसके द्वारा की गई? इसमें कंडीशन लग गई, एक तो निर्वाचित संविधान सभा की, और वो किसके आधार पर? वयस्क मतदान के आधार पर। ये कब की गई? दो प्रश्न निकल कर आएंगे। कब की गई? तो 1938 में। कब? 1938 में। किसके द्वारा की गई? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भी संविधान सभा की मांग की, लेकिन उसका आधार क्या माना? वयस्क मतदान, मतलब जो मत वोट डालकर निर्वाचित संविधान सभा की बनाने की मांग किसके द्वारा की गई? पंडित जवाहरलाल नेहरू 1938 में, 1938 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अंग्रेजों के द्वारा, अब मांग तो सब कर रहे थे, लेकिन अंग्रेजों के द्वारा पहली बार संविधान सभा की जो मांग उठ रही थी उसको कब स्वीकार किया गया, कब माना गया? ये माना गया अगस्त प्रस्ताव 1940 के अंतर्गत। अगस्त प्रस्ताव 1940 में मिलान प्रश्नों में आ जाता है, कई बार अगस्त प्रस्ताव से संबंधित फैक्ट के रूप में आ जाता है। तो अगस्त प्रस्ताव 1940 के अंतर्गत अंग्रेजों ने भी ये मांग अपनी स्वीकार की कि संविधान सभा का निर्माण होना चाहिए, ठीक है। लेकिन इस अगस्त प्रस्ताव की एक खास बात भी सामने आती है कि इस अगस्त प्रस्ताव में कहीं भी संविधान सभा का उल्लेख नहीं किया गया। संविधान सभा नामक टाइटल, टॉपिक, पॉइंट या शब्द, इसका उल्लेख कहीं भी नहीं किया गया। नेक्स्ट देखिए, संविधान सभा का निर्वाचन कब किया गया? तो 1946 में कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर संविधान सभा का निर्वाचन हुआ, है ना। इससे पहले आप एक क्रिप्स मिशन और पढ़ेंगे जो कब आया था? 1942, 1942 में क्रिप्स मिशन आया था। इसमें क्या था कि संविधान सभा, निर्वाचित संविधान सभा का प्रावधान तो था, लेकिन वो अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित संविधान सभा का प्रावधान था, जो प्रांतीय जो विधानमंडल थे उनके निम्न सदन के सदस्यों द्वारा चुनी जानी थी। मतलब प्रांतीय जो विधानमंडल थे उनके निम्न सदन के सदस्यों के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित संविधान सभा का प्रावधान था क्रिप्स मिशन 1942 के अंतर्गत। और संविधान सभा का निर्वाचन 1946 में कैबिनेट मिशन की सिफारिश के आधार पर किया गया। ये अभी तक जो भी बातें बताई आपने पढ़ भी रखी होंगी, लेकिन कुछ बातें इनमें ऐसी होंगी जो आपने पहली बार यहाँ पे क्लिक की होंगी, चाहे बोलने में हो चाहे आपको लिखा हुआ दिख रहा हो। इसलिए आवाज़ भी महत्वपूर्ण है, जो कहा जा रहा है वो भी महत्वपूर्ण है, जो लिखा गया आपके सामने ये भी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट देखिए, संविधान सभा के निर्वाचन के अंतर्गत कौन सा फॉर्मूला अपनाया गया? तो यहाँ पे अपनाया गया साहब विधानमंडल की निम्न सदन के सदस्यों के द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति और एकल संक्रमणीय मत प्रणाली का प्रयोग किया गया। संविधान सभा में निर्वाचन का फॉर्मूला अपनाया गया, उसमें विधानमंडल के निम्न सदस्यों के द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति का प्रयोग किया गया और एकल संक्रमणीय मत प्रणाली का प्रयोग भी किया गया। ठीक है, इसको हम ध्यान में रखेंगे। अब देखिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। संविधान सभा में मैंने इसको एक ही प्रश्न में डाल दिया ताकि आप इसको कंपेयर कंपैरिजन करके भी समझ सकें। संविधान सभा में क्रमशः कुल सदस्य कितने थे, ब्रिटिश भारत से निर्वाचित सदस्य कितने थे, रियासतों से मनोनीत सदस्य कितने थे। अब देखो कुल सदस्य की बात आए तो 389, तीन सौ नवासी, कितने? तीन सौ नवासी।
ओके, इसको मैं अंडरलाइन ही कर देता हूँ। ब्रिटिश भारत से निर्वाचित सदस्य कितने थे? 296, 296। अब इसमें 292 तो प्रांतों से और 4 चीफ कमिश्नरी प्रदेशों से। 4 चीफ कमिश्नरी प्रदेश कौन सो कौन से थे? दिल्ली, अजमेर, मेरवाड़ा, कुर्ग और बलूचिस्तान। ठीक है, और तिरानवे सदस्य जो थे ये रियासतों से क्या थे? मनोनीत थे, निर्वाचित नहीं थे, मनोनीत थे। ओके, इन की पॉइंट्स पर political science में सबसे बड़ी बात यह है कि जो लिखा हुआ है शब्द शब्द उसके ऊपर बहुत गौर करने की ज़रूरत है। कहीं निर्वाचित लिखा हुआ है, कहीं पे मनोनीत लिखा हुआ है, तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे। कुल सदस्य पूछा जाए तीन सौ नवासी, ब्रिटिश भारत से निर्वाचित सदस्य कितने बजाय टू नाइन्टी सिक्स, प्रांतों में इसमें टू नाइन्टी टू और चार बचे जो चीफ कमिश्नरी प्रदेश से, और नाइन्टी थ्री रियासतों से मनोनीत। चीफ कमिश्नरी प्रदेश कौन? दिल्ली, अजमेर, मेरवाड़ा, कुर्ग और बलूचिस्तान। ओके जी, चलो। एक प्रतिनिधि का निर्वाचन कितनी जनसंख्या पर तय किया गया? तो 10 लाख की जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि चुना जाएगा। ठीक है, 10 लाख की जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि चुना जाएगा। और निर्वाचन की जो पद्धति थी उसमें अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति और एकल संक्रमण मत का प्रयोग करके निर्वाचन किया जाएगा। संविधान सभा का निर्वाचन कैसे हुआ था साहब? अप्रत्यक्ष रीति से हुआ था। संविधान सभा में कांग्रेस के कितने सदस्य निर्वाचित हुए? 208। मुस्लिम लीग के कितने सदस्य निर्वाचित हुए? 73। और संविधान सभा में कितनी महिलाएं निर्वाचित हुई? 15, 15। ये सारे आंकड़े महत्वपूर्ण हैं। कांग्रेस के 208, मुस्लिम लीग के 73 और महिलाएं कितनी निर्वाचित हुई थी? 15 महिलाएं निर्वाचित हुई थी। किसमें? संविधान सभा में निर्वाचन होने के बाद में। ये चीज़ क्लियर है कि नहीं है? यहाँ तक आपको अच्छे से आता भी होगा, आपने पढ़ भी रखा होगा। अब बहुत ही डीप प्रश्न आपके लिए पूछ लिया जाए तो उसमें क्या होगा, उन पंद्रह महिलाओं का नाम आपको पढ़ना पड़ेगा कि इनमें से कौन सी महिला संविधान सभा में निर्वाचित नहीं हुई थी। तो ये आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेगी, जिसमें मैं आपको एक स्पष्ट सीधे तरीके से बता देता हूँ। जो महिलाएं थी, विजय लक्ष्मी पंडित थी, सरोजनी नायडू थी, राजकुमारी अमृत कौर, मालती चौधरी, कमला चौधरी, दुर्गाबाई देशमुख, दक्षिणी वेलायुधन और सुचेता कृपलानी, रेणुका राय, पूर्णिमा बनर्जी, लीला राय, हंसा जीवराव राज मेहता, बेगम एजाज रसूल, अम्मू स्वामीनाथन और एनी मास्करिन। ये महिलाएं थी जो पंद्रह थी जिनका निर्वाचन हुआ था। अब कहीं डी प्रश्न बन जाए तो आपके लिए ये प्रश्न बनकर सामने आ सकता है कि कौन सी महिला इसके अंतर्गत नहीं थी। ठीक है, ये हमें ध्यान में आ गया। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, संविधान सभा की पहली बैठक कब और उसकी सदस्यता की, उसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक वरिष्ठतम सदस्य सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्षता ग्रहण करवाई गई। इसी के तुरंत बाद 11 तारीख को, 11 दिसंबर 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक होती है, जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष बना दिया जाता है और उपाध्यक्ष का सवाल भी आता है तो एच सी मुखर्जी को उपाध्यक्ष निर्वाचित किया जाता है। किसमें? दूसरी बैठक के अंतर्गत 11 दिसंबर 1946 को। ओके, और संवैधानिक सलाहकार कौन है? B N Rao. B N Rao. ये चीज़ भी क्लियर होती है, कोई भी इसमें समस्या नहीं है। अब हमने ये जो आपको 15 पॉइंट बताए, जिसमें हमने आपको बहुत सारी बातें भी बताई, आपको अच्छे से समझ में आई होंगी। वीडियो आप एक बार देखिए, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, कोई भी किसी प्रकार की रोक टोक नहीं है। और वीडियो को शेयर भी करें, ठीक है। खास करके जो अभी तैयारी करने वाले हैं उनके लिए ज़रूर, क्योंकि इस चैनल की सबसे ख़ास बात यही है कि आपको यहाँ पे बिल्कुल सरल भाषा में चीज़ें उपलब्ध करवाई जाती हैं। Thank you so much. Video पे बने रहने के लिए शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।